हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में दोस्तों देखिए, अगर आपको इस तरह का जॉब मिलता है, मतलब जो झुका हुआ हो एक साइड में, जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे सेंटर में दिखा दिया हुआ है slope पाँच डिग्री, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं जहाँ पे लिखा हुआ है आईडी एटम थिकनेस, वहाँ पे दिया हुआ है slope पाँच डिग्री। तो इस तरह का अगर जॉब आपको दिया जाता है तो आप इसमें nozzel वगैरह कैसे fittup krenge, क्या क्या चेक करेंगे उसमें, और उसका जितना झुका है वो कैसे निकालेंगे आप, आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो सैडल है उसका हाइट चेक कीजिए। देखिए एक का है पंद्रह सौ बयासी और दूसरे का है बारह सौ उन्यासी। अब उसके बाद जो है यहाँ देखिए, मान लीजिए कि ये जॉब हो गया आपका, ठीक है, ये हो गया आपका पहला सैडल, ये हो गया दूसरा सैडल। इसका जो है यहाँ से हाइट दिया है सेंटर से, मतलब वेसल के सेंटर से देता है, तो इसका दिया है वन टू सेवन नाइन और इसका दिया है वन फाइव एट टू, ठीक है, सेंटर से। ये जॉब समझ लीजिए आप टेपर में है, पाँच डिग्री टेपर, ये ऐसा टेपर बनता है पाँच डिग्री, ठीक है। तो ये सैडल का जो सेंटर सेंटर है वो कितना है, थ्री फाइव नाइन एट। अभी आप इसको देखिए, इसी में आप टेपर जो है निकाल सकते हैं कि कितने एम में कितना टेपर है। तो यहाँ पे देखिए ये थ्री फाइव नाइन एट जो है सेंटर सेंटर है और इतने में जो है इतना टेपर है पाँच डिग्री। अभी आप पंद्रह सौ बयासी में बारह सौ उन्यासी माइनस करेंगे तो आपको जितना टेपर है वो निकल जाएगा। अभी देखिए क्या करते हैं, तो one five eight two minus one two seven nine, ये आपका हो गया थ्री जीरो थ्री। यानी ये जो जॉब है वो तीन सौ तीन एम एम जो है उठा हुआ है एक साइड से। यानी यहाँ पे तो इस सैडल के पास जीरो है मान लीजिए, और ये सैडल तीन सौ तीन एम एम बड़ा है, तो जॉब ऑटोमेटिक जो है पाँच डिग्री में झुक गया, यानी पाँच डिग्री में झुका हुआ है, टेपर है। अभी जो इस पर nozzel वगैरह लगाना होता है वो कैसे आप कैलकुलेशन करेंगे, तो आपको तो जैसे कि मैंने इजी ट्रिक बताया, सीधा सीधा आप जो सैडल का लेंथ दिया है ना, हाइट, उसमें जो बड़ा जो ज़्यादा साइज है उसमें से कम साइज माइनस कर दीजिए, आपका ऑटोमेटिक जो है एम एम निकल जाएगा, जो हाइट है, यानी कि इतने दूर का हाइट निकल जाएगा। यानी थ्री फाइव नाइन एट में थ्री जीरो थ्री एम एम ये हाइट है। अभी आप थ्री जीरो थ्री को डिवाइड करेंगे इसमें तो जितना आएगा उतना एक एम एम में झुका रहेगा वो जॉब। अभी देखते हैं, तो थ्री जीरो थ्री डिवाइड बाई कितना था, थ्री फाइव नाइन एट, ये आपका हो गया एक एम एम में जॉब इतना एम एम झुका हुआ है, zero point zero eight four two. ज़्यादा डिजिट नहीं लेंगे तो भी चलेगा, zero point zero eight four two इतना लेंगे तो भी काफ़ी है। यानी कि एक एम एम में जॉब इतना झुका हुआ है।
तो जैसा कि दोस्तों मैंने बताया आपको, सबसे इजी ट्रिक है ये। टेपर वेसल अगर होता है, उसमें nozzel वगैरह लगाना होता है तो कितना मतलब किस तरह से उसको लगाएंगे यही बताने वाला हूँ। तो ये तो आपका मालूम पड़ गया कि इतने एम एम में इतना एम एम टेपर है, यानी इतना एम एम इसमें डिस्टेंस है, यानी कि ये जो लेंथ है आपका थ्री फाइव नाइन एट है, तो ये लेंथ जो है थ्री जीरो थ्री एम एम है, यानी कि इतना एम एम ऊपर उठा हुआ है। अभी एक डिग्री का भी मैंने बता दिया, मतलब एक एम एम का भी बता दिया मैंने कि एक एम एम में जॉब कितना एम एम झुका रहेगा, तो वो भी मैंने बता दिया। जैसे कि आप थ्री जीरो थ्री करेंगे, three zero three divide by जो डिस्टेंस है उसका थ्री फाइव नाइन एट, यानी कि जो सैडल टू सैडल डिस्टेंस है, इक्वल करेंगे तो आप कितना हो गया आपका zero point zero eight four two, zero point zero eight four two, ये आपका हो गया एक एम एम का। एक एम एम में जॉब इतना झुका हुआ है, ठीक है। तो अभी आपको मान लीजिए nozzel लगाना है, ये मान लीजिए आपका जॉब का ऊपर का हिस्सा है, मान लीजिए ओडी है, इसके ऊपर आपको nozzel लगाना है। तो ज़रूरी है कि अगर वेसल झुका हुआ है तो nozzel भी झुका ही रहेगा। मान लीजिए अगर जॉब इस तरह से उठा हुआ है, ये जीरो डिग्री हो गया ऊपर का, जॉब आगे से इसे उठा हुआ है, जैसे कि मैं बता रहा हूँ, ये मान लीजिए वेसल का ऊपर का हिस्सा है और जॉब आपका इसे आगे से उठा हुआ है, इसके ऊपर आपको nozzel लगाना है। तो nozzel kaise लगेगा? nozzel आपको लगेगा एकदम सीधा, मतलब जॉब जब आप उठाएंगे तो सीधा हो जाएगा nozzel, और जब जब आप रोलर पर रखे रहेंगे उस टाइम पे nozzel आपको टेढ़ा लगाना पड़ेगा। तो ये डिस्टेंस देखिए, तो देखिए दोस्तों आपको मतलब ये डिस्टेंस भी मिल गया और ये एक एम एम में कितना झुका है ये भी कैसे निकालना है ये भी आपको मालूम पड़ गया। और उसके बाद आप जब nozzel लगाने जा रहे हैं तो जो सेंटर का डिस्टेंस है वो तो ड्राइंग में दिया रहेगा कि इतना हाइट रखना है nozzel को सेंटर का। उसके बाद आपको इधर कितना झुकाना है, इधर कितना उठाना है, ये आप कैसे निकालेंगे। देखिए सबसे पहले फ्लांज का जो है ओडी चेक कर लीजिए कितना ओडी है, यानी मान लीजिए दो सौ है, तीन सौ है, चार सौ है। उसके बाद आपको एम एम मालूम पड़ गया कि इतना एम एम का ये फ्लांच है, फिर आप उसमें इंटू ये कीजिए, जितना आएगा उतना ही झुका रहेगा। मान लीजिए कि ये दो सौ अस्सी है, मान लीजिए छः इंच का फ्लांच, छः इंच का फ्लांच का मान लीजिए कि दो सौ अस्सी है, ठीक है। अभी इसका जो है कैसे निकालेंगे, देखिए दो सौ अस्सी इंटू आपका कितना आया था एक एम एम का, zero point zero eight four two, twenty three M M, twenty three point five, मान लीजिए चौबीस एम एम। तो एक साइड में यानी सेंटर में तो उतना ही रहेगा, सेंटर में उतना ही रहेगा, और इस साइड में जो है चौबीस एम एम जो है नीचे रहेगा और इस साइड में चौबीस एम एम ऊपर रहेगा फ्लांच। जैसे कि मान लीजिए सेंटर में जो ड्राइंग में दिया है डिस्टेंस वही रहेगा, ठीक है। मान लीजिए सेंटर में कितना दिया है, पाँच सौ दिया है, तो आपने इसको पाँच सौ रख दिया।
सेंटर में सेंटर में आपने मतलब वेसल के सेंटर से, वेसल के सेंटर से आपने 500 रख दिया, मतलब जो भी डिस्टेंस डिस्टेंस दिया हुआ है वहाँ से रखना है। तो ये सेंटर का आपने कर दिया फिक्स। उसके बाद यहाँ 500 है तो यहाँ पे जितना आपने निकाला है कैलकुलेशन करके उतना आगे कम करना है, यानी कि चौबीस में आया था तो यहाँ पे 500 में चौबीस एमएम कम आ गया, यानी कि आप सीधा टेप से भी चेक कर सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पे 150 है, ठीक है, यहाँ पे 150 है तो यहाँ पे आपका होना चाहिए 174, यानी कि 24 एम ज़्यादा होना चाहिए। तो इस तरह से आप बड़े फ्लांज का भी, यानी कि मान लीजिए बड़ा फ्लांज है आपका, ठीक है, 24 इंच का है या जो भी है, सब उसका सबसे पहले ये फ्लांज का ओडी चेक करना है। तो आपको जैसे कि मैंने बताया कि कितना एम एम में कितना झुका है, ये आपको पहले ही मालूम पड़ गया है, एक एम एम में इतना झुकता है, यानी अलग-अलग हो सकता है फार्मूला, अलग-अलग डिस्टेंस हो सकता है। तो इसको चेक करके आपने जो एक एम एम का निकाला है उसमें मल्टीप्लाई कीजिए, जो आंसर आता है उतना एक साइड झुका देना है और दूसरे साइड में उसको हाइड कर देना है, और सेंटर में जो डिस्टेंस दिया रहता है ड्राइंग में वही रखना है। तो इस तरह से जो है टेपर वेसल में, यानी कि जो डिग्री में झुका हुआ होता है वेसल, उसमें नोजल इस तरह से लगाते हैं। अगर आप सीधा लगा देंगे जैसे कि हर नॉर्मल होता है, जैसे ये वेसल हो गया, वेसल के ऊपर जो है स्केल रखे हैं हम लोग, स्केल रख के चेक कर लेते हैं इधर कितना डिस्टेंस है, सेम डिस्टेंस उधर भी होना चाहिए। ये जो taper vessel नहीं होता है, जो झुका हुआ नहीं होता, जो डिग्री में नहीं होता है, उसमें इस तरह से लगाते हैं। और जो वेसल, जो टैंक इस तरह से झुका होता है, डिग्री में होता है, उसको इसी तरह से लगाते हैं ध्यान से। बाकी आप हाइट वगैरह मेंटेन कीजिए और दोनों साइड से डिवाइडर चेक कीजिए, होल का बराबर सेंटर में होना चाहिए, और उसके बाद fittup कर सकते हैं। तो ये तरीका है दोस्तों taper vessel में nozzel fittup करने का, कैलकुलेशन करने के बाद। बाकी उम्मीद करूंगा जानकारी अच्छी लगी होगी। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।